Hello students, I am doctor Vinod Kamble. इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं what are the merits and demerits of departmental organisation. Departmental organisation क्या होता है ये हमने इसके पहले के वीडियो में देखा था। सो क्विकली हम लोग स्टार्ट करते हैं with the depart departmental organisation के Merits. पहला मेरिट ये है कि यहाँ पे गवर्नमेंट का डायरेक्ट कंट्रोल होता है, मतलब यहाँ पे जो भी एक्टिविटीज होती है, जो भी कामकाज होता है, उसके ऊपर गवर्नमेंट का डायरेक्ट कंट्रोल होता है। ओके, यहाँ का जो वर्किंग होता है उसको गवर्नमेंट जो है वो प्रॉपरली रेगुलेट करता है सिस्टमेटिक और प्रॉपर तरीके से। मतलब गवर्नमेंट के कुछ गाइडलाइंस होते हैं, उसके हिसाब से यहाँ पे पूरा सिस्टमेटिक और प्रॉपर तरीके से कामकाज चलता है, जिसकी वजह से ये लोग अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव कर पाते हैं। अभी इनके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, तो इनका मेन ऑब्जेक्टिव ये होता है कि इनको अपने कस्टमर्स को रिलायबल सर्विसेज प्रोवाइड करनी होती है, मतलब बेटर सर्विस उनको अपने कस्टमर्स को देने हैं। जैसे कि रेलवे है तो रेलवे वालों को अपने कस्टमर्स को क्या सर्विस देना है कि कन्वीनियंट उनको ट्रैवलिंग ऑफर करना है। या एजुकेशन डिपार्टमेंट है तो उनको क्या करना है, तो क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना है। तो ये ऑब्जेक्टिव आपके तभी अचीव होंगे जब आप लोग प्रॉपर तरीके से आपका जो Departmental Organization है उसके ऊपर गवर्नमेंट का अगर प्रॉपर कंट्रोल रहेगा, सिस्टमेटिक तरीके से प्रॉपर तरीके से इसका अगर वर्किंग चलेगा तो। ओके, तो यहाँ पे गवर्नमेंट का कंट्रोल है, इसकी वजह से सब कुछ सिस्टमेटिक और प्रॉपर तरीके से चलता है, जिसकी वजह से ये लोग अपने ऑब्जेक्टिव को इजीली अचीव कर पाते हैं। दूसरा है direct revenue to the government. ये जो Departmental Organization है वो गवर्नमेंट को एक रेवेन्यू का सोर्स अवेलेबल करके देता है। रेवेन्यू का मतलब क्या होता है कि इनकम। अभी गवर्नमेंट बहुत सारे डेवलपमेंटल एक्टिविटीज करता है, उसमें गवर्नमेंट का बहुत सारा पैसा खर्च होता है, तो कहीं ना कहीं पे गवर्नमेंट को खर्च करने के लिए इनकम की जरूरत भी होती है। तो एक तो मेन सोर्स ऑफ इनकम आपको पता है गवर्नमेंट का, वो है, होता है टैक्स। उसी के साथ साथ ये जो Departmental Organization है ये भी गवर्नमेंट को क्या करते हैं, रेवेन्यू अवेलेबल करके देते हैं या रेवेन्यू प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि एजुकेशन डिपार्टमेंट, वहां से गवर्नमेंट को कुछ रेवेन्यू मिल सकता है, रेलवे डिपार्टमेंट, वहां से गवर्नमेंट को कुछ रेवेन्यू मिल सकता है। यस नो। तो इस तरीके से ये Departmental Organization गवर्नमेंट को एक रेवेन्यू का सोर्स अवेलेबल करके देता है। जो भी ये लोग अर्न करते हो गवर्नमेंट के ट्रेजरी में डायरेक्टली जाता है। थर्ड, यहाँ पे ओवरहेड्स बहुत ही कम होते हैं। ओवरहेड का मतलब क्या होता है, जो भी खर्चा होता है वो बहुत कम होता है, because mostly यहाँ पे सारी एक्टिविटीज जो होती है, जो भी ऑपरेशंस यहाँ पे होते हैं वो सब गवर्नमेंट ही मैनेज करता है। यहाँ पे फंड्स का मिसयूज नहीं होता है, because जो भी ऑफिसर्स यहाँ पे होते हैं, जो सारी एक्टिविटीज करते हैं, सारे डिसीजंस वगैरह लेते हैं, वो ऑफिसर जो है वो डायरेक्ट मिनिस्ट्री के अंडर काम करते हैं, वो डायरेक्ट मिनिस्ट्री के अंडर आते हैं और उनको पता है कि क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। ओके, उनको पता है कि हम लोग का ये जो Departmental Organization है उसका ऑब्जेक्टिव पब्लिक वेलफेयर है, तो वो लोग प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करते हैं और जिसकी वजह से यहाँ पे फंड्स का मिसयूज नहीं होता है। सी, जहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं होते, गाइडलाइंस नहीं होते, वहाँ पे फंड्स का मिसयूज होने के चांसेस हो सकते हैं। मिसयूज करना मतलब क्या होता है कि गलत जगह पे फंड्स को इन्वेस्ट करना। ओके, पर यहाँ पे इनको सिस्टमेटिक तरीके से सारे रूल्स बता, पता है, सारे गाइडलाइंस उनको पता है, जिसकी वजह से यहाँ पे फंड्स को सिस्टमेटिक तरीके से इन्वेस्ट किया जाता है, उसका वेस्टेज जो है वो कम होता है। उसी तरीके से फंड्स का प्रॉपर यूज करना। नाउ जैसे मैंने अभी बताया कि यहाँ पे गवर्नमेंट का पूरा स्ट्रिक्ट कंट्रोल होता है, प्रॉपर सुपरविजन होता है, मतलब हर एक जो आप लोग खर्चा करते हो यहाँ पे उसका प्रॉपर ऑडिटिंग होता है। ऑडिटिंग मतलब क्या, सब कुछ चेक किया जाता है कि बराबर आपने खर्चा किया कि नहीं, उसका बिल वगैरह अवेलेबल है कि नहीं। यहाँ पे बजटिंग होता है कि कौन से चीज के लिए कितना पैसा खर्च करना है वगैरह। ये ऑडिटिंग, बजट, ये सब चीजों की वजह से क्या होता है, एक तरीके का यहाँ पे एक कंट्रोल आ जाता है, एक सुपरविजन इसके ऊपर होता है और जिसकी वजह से फंड्स का यहाँ पे प्रॉपर यूज होता है। किसी भी तरीके से यहाँ पे फंड्स जो है वो मिसयूज नहीं किए जाते अगेन। उसके बाद में यहाँ पे प्रॉपरली क्वालिफाइड स्टाफ होते हैं जो Departmental Organization जो होते हैं उसको मैनेज करते हैं, सुपरवाइज करते हैं। आप लोग कोई भी गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट देखो, वहाँ पे जो काम करने वाले एम्प्लॉयज होते हैं वो फुल्ली क्वालिफाइड होते हैं, मतलब उस पर्टिकुलर जॉब के लिए जो क्वालिफिकेशन की जरूरत है वो उनके पास होता है। और जब आप क्वालिफाइड स्टाफ आपके यहाँ पे रखते हो तो उसकी वजह से आपकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, तो वो यहाँ पे बेनिफिट है। यहाँ पे कंप्लीट सीक्रेसी मेंटेन की जाती है पॉलिसी मैटर्स के ऊपर। देखो ऐसे कुछ डिपार्टमेंट्स होते हैं जहाँ पे सीक्रेसी की बहुत जरूरत होती है, जैसे कि डिफेंस हो गया या न्यूक्लियर पावर प्लांट हो गया। डिफेंस मतलब हमारा सुरक्षा, ओके, मतलब हम लोग अपने देश की सुरक्षा के लिए क्या-क्या पॉलिसीज बना रहे हैं या क्या-क्या एक्शन हम लोग लेने वाले हैं ताकि हम लोग अपने दुश्मनों से अपनी सुरक्षा कर पाए, ओके। तो इसके लिए क्या होता है कि कुछ ऐसे डिपार्टमेंट है जैसे डिफेंस, वहां पे सीक्रेसी की जरूरत होती है। सो Departmental Organization जो होता है वो कंप्लीट सीक्रेसी यहाँ पे मेंटेन करके रखता है पॉलिसी मैटर्स के ऊपर वगैरह, ओके। तो यहाँ पे सीक्रेसी है। फिर है tool for social change. ना सोशल चेंज मतलब क्या, सोशल डेवलपमेंट एक तरीके का। तो Departmental Organization जो है वो क्या करता है, सोशल चेंज लाता है, मतलब सोशल डेवलपमेंट लाता है अपने यहाँ पे। जैसे कि मैंने आपको बोला था ये गवर्नमेंट के अंडर आता है, तो यहाँ पे फिर क्या किया जाता है, जैसे कि रूरल एरियाज है तो वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के द्वारा, जिसकी वजह से रूरल एरिया में भी लोगों को इलेक्ट्रिसिटी वगैरह मिल सकती है। अगर सपोज ये प्राइवेट सेक्टर होता तो प्राइवेट सेक्टर वाले ये सब चीजें नहीं करते, वो लोग सिर्फ प्रॉफिट के ऊपर ध्यान देते हैं। इनका एम क्या है कि हम लोग को अपने कस्टमर्स को सेटिस्फाई करना है, उनको प्रॉपर सर्विस देनी है, रिलायबल सर्विस देनी है, और उस ऑब्जेक्टिव से ही उन्होंने क्या किया है कि यहाँ पे रूरल एरियाज में इलेक्ट्रिसिटी वगैरह सप्लाई करना शुरू किया, जिसकी वजह से रूरल एरिया में लोगों को इलेक्ट्रिसिटी मिल रहा है। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पे क्या हो रहा है, धीरे धीरे सोशल डेवलपमेंट हो रहा है। फिर आप लोग देखते हो कि बहुत सारे रिमोट एरियाज होते हैं, वहाँ पे भी आजकल स्कूल्स वगैरह की फैसिलिटी अवेलेबल हो चुकी है, वहाँ पे भी लोगों को ट्रांसपोर्टेशन मिल रहा है। तो ये प्राइवेट सेक्टर ने शुरू नहीं किया, ये कहीं ना कहीं पे ये Departmental Organization के अंडर ही प्रोजेक्ट्स किए जाते हैं, जिसकी वजह से हर एक एरिया जो है, मतलब भले वो रिमोट एरिया हो या फिर वो बैकवर्ड एरिया हो, वहाँ पे धीरे धीरे डेवलपमेंट हो रहा है। अगर ये Departmental Organizations नहीं होते तो ये जो एरियाज है ये कभी भी डेवलप होते नहीं, because private sector वाले का मेन फोकस होता है प्रॉफिट कमाना। सो जहाँ पे उनको प्रॉफिट मिलता है वहाँ पे वो लोग बिजनेस करेंगे, लाइक that. तो ये सारे जो थे वो Departmental Organization के Merits थे। अभी हम लोग डीमेरिट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला डीमेरिट है, यहाँ पे कोई भी एक्शन लेना होता है तो उसके लिए डिले होता है। एक्शन मतलब कि कोई भी अगर चीज़ अगर यहाँ पे करनी है तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है यहाँ पे, because जैसे मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे गवर्नमेंट कंट्रोल है तो ऑब्वियसली चीज़ें थोड़ी सिस्टमेटिक तरीके से होती है, बट हमेशा यहाँ पे सेंट्रलाइजेशन होता है। सेंट्रलाइजेशन मतलब क्या, every decision is taken by the minister, या जो भी मिनिस्ट्री है वो उसका डिसीजन लेते हैं। तो हमेशा हर एक चीज के लिए यहाँ पे सेंट्रलाइजेशन होता है। ऑफिसर जो है अपने लेवल पे डिसीजंस नहीं ले सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे कोई भी अगर एक्टिविटी करना है तो उसके लिए बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर होता है, मतलब बहुत सारी चीजें यहाँ पे इन्वॉल्व रहती है, बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस रहते हैं, और ये सेंट्रलाइज अथॉरिटी के वजह से या कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर के वजह से कोई भी एक्शन अगर हम लोग को लेना है तो वो थोड़ा सा क्या हो जाता है, डिले हो जाता है। मतलब कोई भी एक्टिविटी अगर हमको करना है तो उसके लिए हम लोग को मिनिस्टर के ऊपर डिपेंड रहना पड़ेगा, सारा प्रोसीजर वगैरह सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस देखना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं पे क्या होता है कि जहाँ पे वो चीज को हमको इमीडिएटली करना चाहिए था उसमें लेट हो जाता है और फिर बाद में हमारे हाथ से वो अपॉर्चुनिटी जा सकती है। सो यहाँ पे कोई भी एक्शन लेने के लिए ये दो चीजों का इन्वॉल्वमेंट होता है, जिसकी वजह से वो एक्शन जो होता है वो थोड़ा डिले हो जाता है। दूसरा है रेड टैपिज्म और ब्यूरोक्रेसी। सबसे पहले रेड टैपिज्म क्या होता है? रेड टैपिज्म का मतलब क्या होता है, यहाँ पे बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, बहुत सारा पेपर वर्क यहाँ पे करना पड़ता है, और जब बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं उसको अगर आप फॉलो करते बैठोगे तो आप आपके कस्टमर्स को टाइम पे सर्विस नहीं डिलीवर कर पाओगे। Okay, there will be delay in the services, और इसकी वजह से भी क्या हो सकता है, आपके हाथ से बहुत सारी अपॉर्चुनिटी जा सकती है। सी, बिजनेस ऐसी चीज है जहां पे टाइम पे आप लोग अगर अपॉर्चुनिटी को ग्रैब नहीं करोगे तो अपॉर्चुनिटी आपके पास से चली जाएगी और कोई और वो अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लेगा। पर यहाँ पे बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस है, उनको फॉलो करते बैठना पड़ता है, जिसकी वजह से सर्विस हम लोग टाइम पे नहीं दे पाते, जिसकी वजह से हमारे हाथ से बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज चली जाती है। यहाँ पे कोई भी डिसीजन लेने के लिए काफी ज्यादा टाइम लगता है, because हर एक एक्टिविटी के लिए मिनिस्टर का सैंक्शन जो होता है वो जरूरी होता है। सैंक्शन मतलब क्या, पास करवाना बहुत जरूरी होता है, या जो भी टॉप एग्जीक्यूटिव्स वगैरह होते हैं उनके पास से वो प्रोजेक्ट जो है सैंक्शन करवाना पड़ता है। लोअर लेवल वाले जो होते हैं उनको डिसीजन लेने का कोई भी अधिकार नहीं होता है। ओके, तो यहाँ पे वो मिनिस्टर के पास से या टॉप एग्जीक्यूटिव के पास से सैंक्शनिंग कराने में काफी ज्यादा टाइम लगता है। सो यहाँ पे डिसीजंस लेने में भी क्या होता है, टाइम लगता है। और जैसे मैंने आप लोगों को बोला था कि अगर आप लोग टाइम पे डिसीजन नहीं लेते हो तो आपके हाथ से बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज चली जा सकती है। जैसे कोई एक अच्छा प्रोजेक्ट है जो वो लोग करना चाहते हैं वहाँ के ऑफिसर्स, बट वो ऑफिसर को जब तक मिनिस्टर का ग्रीन सिग्नल नहीं मिलता वो वो प्रोजेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो वहाँ पे क्या हो रहा है, डिसीजन में कहीं ना कहीं पे डिले हो रहा है, जिसकी वजह से वो प्रोजेक्ट जो है वो उसका इंपॉर्टेंस जो है वो चला जाएगा। Less scope for initiative. Initiative का मतलब क्या होता है, आगे होके कुछ करना। सपोज कोई ऑफिसर अगर कुछ यहाँ पे करना चाहे या कोई भी मिनिस्टर अगर कुछ अलग करना चाहे तो यहाँ पे क्या होता है, उसके लिए ज्यादा स्कोप नहीं होता, because यहाँ जो भी Departmental Organization करता है उसको पार्लियामेंट में क्रिटिसाइज किया जाता है। आप लोगों ने न्यूज के अंदर पार्लियामेंट की सिचुएशन देखी होगी, वहाँ पे अगर कोई भी एक मिनिस्टर ने कोई भी अच्छी एक्टिविटी भी की होगी तो दूसरे लोग उसको क्या करते हैं, क्रिटिसाइज करते हैं, बुरा भला बोलते हैं, करप्शन का उसको नाम दे देते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि वो जो मिनिस्टर है या वो जो ऑफिसर है उसको कुछ भी नया करने का मन नहीं करता है, because अगर उन्होंने कुछ नया किया भी तो लोग उसको क्रिटिसाइज करने वाले हैं पार्लियामेंट के अंदर। उसके वजह से यहाँ पे वो लोग इनिशिएटिव लेते नहीं है, वो लोग खुद से आगे होके कोई भी इनोवेटिव चीज करते नहीं है, कुछ नया नहीं करते हैं। तो ये भी यहाँ पे बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है। फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती है, मतलब चेंजेस अगर आपको कुछ करने हैं तो वो पॉसिबल नहीं होता, because again यहाँ पे गवर्नमेंट का सुपरविजन होता है, सब कुछ यहाँ पे सेंट्रलाइज्ड होता है, means everything is decided by the minister या मिनिस्ट्री, और इसकी वजह से कुछ भी अगर चेंजेस हमको करने हैं तो पॉसिबल होते नहीं हैं। Then यहाँ पे बहुत सारा पेपर वर्क होता है। ना पेपर वर्क यहाँ पे कैसे होता है, तो हर एक चीज के लिए यहाँ पे पार्लियामेंट्री स्क्रूटिनी होती है। पार्लियामेंट स्क्रूटिनी मतलब क्या, अगर आपके डिपार्टमेंट में कुछ भी किया तो उसको आपको पार्लियामेंट में क्या करना पड़ेगा, प्रेजेंट करना पड़ेगा। दूसरा यहाँ पे ऑडिट्स वगैरह होते हैं, मतलब चेकिंग वगैरह होती है। तो इन सब चीजों की वजह से क्या होता है कि आप लोगों का यहाँ पे एक तो क्रिएटिविटी पूरा अफेक्ट हो जाता है और दूसरा आपका पेपर वर्क जो होता है वो बहुत बढ़ जाता है, because हर एक चीज का आपको रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ता है।
Okay, तो रिकॉर्ड इसके लिए आप लोग देखते हो कि बहुत सारे गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स होते हैं, वहाँ पे काफी सारे पेपर्स पड़े रहते हैं, because वो जरूरी होता है। अगर किसी ने भी डिमांड किया तो वो पेपर हम लोग को वहाँ पे दिखाना पड़ता है। ओके, तो बहुत सारा यहाँ पे पेपर वर्क वगैरह करना पड़ता है। सो ये सब था merits and demerits of departmental organisation. ये मेरे यूआरएल है जहां से मैंने इमेजेस लिए हुए हैं। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.